हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको एक कहानी सुनाने जा रही हूँ। तो चलिए कहानी सुनना शुरू करते हैं। तो दोस्तों, इस कहानी का नाम है बुद्धि और बल। किसी वन में शेर रहता था, उसका नाम भासुरक था। वह प्रतिदिन अनेकों पशुओं को मारकर खा जाता था। सभी पशु उससे तंग रहते थे। एक दिन वन के सभी पशु मिलकर शेर के समीप गए। उन्होंने शेर से पूछा, महाराज, इतने पशुओं का वध किस लिए? इस प्रकार एक भी पशु नहीं बचेगा। आप हमें मारना बंद कर दें। हम प्रतिदिन एक पशु आपके भोजन के लिए भेज दिया करेंगे। शेर उनकी यह बात स्वीकार कर बोला, यदि किसी दिन भी मेरे भोजन के लिए एक पशु नहीं आया तो मैं सब पशुओं का वध कर दूँगा। तब से प्रतिदिन एक पशु भोजन के लिए शेर के पास जाने लगा। एक दिन एक खरगोश की बारी थी। वह चतुर था। उसने सोचा, जब मरना निश्चित ही है तो मैं धीरे धीरे चलता हूँ। उसने मार्ग में एक कुआँ देखा। उसे देखकर खरगोश को एक युक्ति सूझी। खरगोश को शेर के पास पहुँचने में बहुत देर लग गई। भूखा शेर देखते ही, भूखा शेर उसे देखते ही क्रोध से गरज उठा, तुमने आने में इतनी देर क्यों लगाई? मैं प्रातः ही सब पशुओं को मार दूँगा। खरगोश ने उत्तर दिया, वनराज, इसमें मेरा कोई अपराध नहीं है, अपराध नहीं है। जब मैं आपके पास आ रहा था, तब मुझे मार्ग में एक दूसरे शेर ने रोक लिया था। वह मुझे खाना चाहता था। मैं किसी तरह उससे बचकर आपके पास आया हूँ। यह सुनकर शेर को बहुत क्रोध आया। वह पुनः गरज कर बोला, कहाँ है वह शेर? चलकर मुझे अभी दिखाओ। उसे मारने के बाद ही मैं तुम्हें खाऊँगा। वह खरगोश शेर को लेकर एक कुएँ के पास गया और बोला, वह शेर इसी कुएँ में रहता है। शेर ने कुएँ में झाँक कर देखा। कुएँ के कुएँ के पानी में उसने अपनी परछाई को देखा। उसे दूसरा शेर समझकर वह ज़ोर से गरजा, कुएँ में से भी गरजने की आवाज़ आई। आवाज़ को सुनकर शेर ने कुएँ में छलांग लगा दी। इस प्रकार खरगोश ने अपनी चतुराई से दुष्ट शेर को मार डाला। कहा भी गया है कि बुद्धि में ही बल है।